हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आपके अपने यूट्यूब चैनल बीएल क्लासेज में आपका हार्दिक स्वागत है। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एवं वीडियो को शेयर करना ना भूलें। आज हम बात करेंगे आपके सामने दिख रही जेल के बारे में, जो किन किन पशुओं में हम दे सकते हैं, कैसे दे सकते हैं, क्या इसकी डोज रेट है, पशु को क्यों दें, कैसे दें, कब दें, उन सभी के बारे में डिटेल से बात करेंगे। <clears throat> आपके सामने दिख रही जेल Enkal जेल, जो कि गाय, भैंस, भेड़, बकरियों के अंदर काम में ली जाती है। मुख्यतः तौर पर मुख्यतः गाय व भैंस के अंदर काम में ली जाती है। अलग अलग कंपनियों की अलग अलग जेल आती हैं, परंतु इस जेल के अंदर अलग खास बात है, उसके बारे में हम डिटेल से बात करेंगे। सभी जेल के अंदर कैल्शियम, मैग्नीशियम आता है। इसके साथ साथ इसके अंदर दो चीज़ और ऐड की गई हैं। इसके अंदर एनर्जी व यस्ट भी ज़रूर डाले गए हैं। कई बार देखा पशु ब्याने के बाद बैठ जाता है, पशु खड़ा नहीं होता है <clears throat> या पशु का टेम्परेचर लो हो जाता है, उस अवस्था में आप पशु चिकित्सक को बुलाते हैं तो वह कांच की बोतल चढ़ाता है और साथ में जेल भी लिखता है। अलग अलग कंपनियों की अलग अलग जेल आती हैं। पशु की जो कैल्शियम की कमजोरी हो जाती है, पशु बैठ जाता है, उसके अंदर यह कैल्शियम की पूर्ति करता है। <clears throat> उस समय पशु को यह कम से कम तीन जेल पिलानी चाहिए। यह पाँच सौ ml की पैकिंग में आती है। बात करेंगे, कई बार पशु है वह हम खरीद के लाते हैं, उसके कारण स्ट्रेस के आने के कारण पशु का दूध उत्पादन बहुत कम हो जाता है। उस अवस्था में हम यह तीन बोतल कम से कम पहले दिन, सातवें दिन व दसवें दिन पिलाने पर पशु का दुग्ध उत्पादन बना रहता है। या पशु का दुग्ध उत्पादन बनाए रखने के लिए पशु को महीने में कम से कम एक जेल तो अवश्य दें, Enkal जेल, क्योंकि इसके अंदर एनर्जी डाली गई है। बात करेंगे, कई बार पशु क्या है, जेल डालने की समस्या रहती है। पशुपालक बोलता है कि हर बार गाय की जेल निकलवानी पड़ती है। उस अवस्था में Enkal जेने Enkal जेल है, यह देने पर <clears throat> पशु 99% केसों के अंदर पशु जेल डाल देता है। यह ब्याने से पहले एक जेल देनी चाहिए, ब्याने के तुरंत बाद एक जेल देनी है, वो उसके 24 घंटे बाद एक जेल देनी है। पशु का कैल्शियम स्तर बना रहेगा, पशु स्वतः जेल डाल देगा, पशु का दुग्ध उत्पादन बढ़ेगा। कई बार देखा सर्दियों के अंदर पशु ओफिड हो जाता है, तो मुख्यतः कैल्शियम की लो या <clears throat> टेम्परेचर लो होने के कारण ही पशु ओफिड हो जाता है। उस अवस्था में इसका शानदार रिजल्ट देखने को मिलेगा आपको। पशु को दुग्ध उत्पादन के लिए शानदार रिजल्ट है। कैल्शियम के अंदर बहुत अच्छा एनर्जी स्रोत है।
सभी कंपनियों की अलग अलग जेल आती हैं या फ्लेवर के अंदर आती है। आयनिक कैल्शियम है, कैल्शियम मैग्नीशियम के साथ एनर्जी यीस्ट कल्चर डाले गए हैं, जिससे पशु को भूख भी अच्छी लगती है। कंपोजिशन देख सकते हैं आप, बहुत शानदार कंपोजिशन है इसके अंदर। कंपनी देख सकते हो, बहुत शानदार कैल्शियम जेल है।